आप सभी का बाला की रसोय यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है फाफडा बनाना तो आई ये बिल्कुल आसान तरीके से हम फाफडा बनाएंगे फाफडा बनाने के लिए ये हमने एक कटोरी बेसन लिया है और ये हमने एक बाउल लिया है बेसन को मैं इस बाउल के अंदर डाल दूंगी मैं इसके अंदर कुछ मसाले डालूंगी हल्दी चोथाई चम्मच ये छोटा वाला सर्वी स्पूल लिया है मैंने और चोथाई चम् मैं हिंग का फिलेवर वहती अच्छा लगता है इसमें और नमक मैं एक छोटा चमच डाल रहे हूं आप नमक अपने स्वाधन सार डाल सकते हैं और एक छोटा चमच मैं अजवैन ले रही हूं अजवैन को मैं हांस्ते करश कर लूँगी एक पिंच के आसपास मीठा सोडा ले रही हूं यह भी इसमें डाल दूगी और चुथाई चम्मच मैं इसमें लाल मिर्ची पोड़र डाल रही हूं आप इसे ना डालना चाहें तो स्किप कर सकते हूं इसको अब मैं चम्मच की मादस से मिक्स कर लूगी यह मसाले अच्छे से अब मैं इसे हाथ की मेंद़ से मिक्स करोंगी अब मैं इस हाथ की मेंद़ से मिक्स करोंगी आप Ho МУЗЫКА और इस इसे मैं अच्छे से औई इसमें मिक्स हो चुका है और ये देखो इसकी मूठियां भी बनने लगी है मैंने सिरफ इसमें दो चममची ओईल डाला है इसमें पानी डालूंगी ये मैंने एक कप पानी लिया और इसमें 2 सेटी चममच में पानी ढाल दूंगी ये मैंने तीन चमच डाले हैं थोड़ा थोड़ा करके ही मैं इसमें पानी डालूँगी और मैं इसमें फिर से पानी डालूँगी तीन चमच फिर डाले हैं मैंने इसके अंदर पानी हमें इसे ज़्यादा डीला नहीं करना है आटे को जिस प्रकार से हम रोटी गाड़ा गुन के तियार करते हैं उस प्रकार से तियार करना है फिर से मैं इसमें दो चम्मच ओर डाल दूगी पानी ये हमारा पानी से अच्छे तरह गुल चुका है बेशन हमारा टोटल पानी आठ चम्मच लगा है एक कटोरी बेशन के अंदर ये हमारा अटा गुन चुका है अब मैं थोड़ा सा ओईल ओडालूंगी इसमें ये मैं आधा चम्मच ओईल ओडाल रही हूँ जिसे कि हमारा ये डो हाथ पेना चिपके ये देखो डो हमारा बिल्कुल सैट है और इसे अब हम एक साइड में रख देंगे ये हमारा अटा सैट हो चुका है और ये मैं आज फापड़ा पोल अथीन के उपर बना के दिखाऊंगी और बिल्कुल असानी तरीके से बनकर त्यार हो जाएगा अब मैं इस डो के छोटे-छोटे इस परकार से पेड़े कर लेती हूं मैं इस परकार से मैं लंबे-लंबे पेड़े से लंबे करके तियार करूंगी एक तरफ से नोक को रहने दूंगी मैं इने बेल के दिखाऊंगी आपको बिल्कुल असानी तरीके से यह हमारे बनकर त्यार हो चुके हैं और यह मैंने एक पोलाथिन लिए है इस पर मैं और लगाऊंगी थोड़ा सा ऐसके पास कोई भी पोलाथिन पड़ा हो वो ले सकते हैं मैं इसको किनारी पे रखोंगी पोलाथिन के और इसको मैं इस प्रकार से फोल्ड कर दूंगी और ये मैंने एक बेलन लिया है बेलन की नमदस्य में से इस प्रकार से लंबाई में राम से दीरे दीरे बेलती जाओंगी कितने अच्छे से बिलकर तियार हो गया है अब मैं पॉलथीन को धीरे से हटाओंगी बिल्कुल धीरे से हटाना है पॉलथीन को और यह देखो बिल्कुल धीरे से हड़ चुकी है हमारी प्लाथीन अब मैं इसे निकालूंगी और बिल्कुल असानी से उतर रहा है देखो कितने बढ़िया से उतर गया है अब मैं इसे औ Lela के अंदर छोड़ दूगी अब मैं इसकी साइड़ चेंज करूंगी हमारा फापड़ा बन कर त्यार हो चुका है इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूं अब इसी प्रकार से में बाकी फापड़े भी देल कर त्यार करूंगी आप चाहे इसे हाथ की मदस्ते भी बना सकते हैं अब देखो और मैं इसे प्लेट में बेल बेल के रख लूँगी इसी प्रकार से मैं अपने सारे फापड़े बेल कर त्यार कर लूँगी और अब मैं इसमें फापड़े फिर से डालूँगी बिल्कुल असान तरीके से मैंने आपको फापड़े बनाना सिखाया है उल्सmap हमारे ब catalog कर लूँग प्रकार बेल कर दोटोंस्ट जाओ़े बेल करे लुटबें सुर्सफे जब का 상वी वुब मैं इसमे मैं आब लूबाट अब pleasing थो, बिल्दमें तस नड़े लूएई कर दोब प मैंपको का यश़chi और यह हमारे सारीफ आपड़े बन कर त्यार हो चुके हैं में निकाल लूंगी मोटी वाली अब मैं इन्हें भी फ्राई करके दिखा देती हूं कि मैंने बीच में से कट लगा लिया है इनमें इसको मिर्च को फ्राई होने दूंगी देल के अंदर और यह हमारी मिर्च भी फ्राई हो चुकी है गैस को मैं बंद कर देती हूं प्लेट के अंदर निकाल लूंगी मिर्ची के अंदर में चुटकी भर नमग डाल दूंगी गरम गरम को ही यह हमारा फाफडा बनकर त्यार हो गया है वो भी बिल्कुल असानी तरीके से बनाए है हमने फाफडा अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें